आपका मेरे चैनल में स्वागत है फ्रेंड्स गर्मी आ गई हैं और होली का त्योहार भी आने वाला है गर्मियों में जब हम ठंडी ठंडी ठंडाई पीते हैं तो सभी को पीने बहुत अच्छी लगती है और जो होली का त्योहार है वो बिना ठंडाई के अधूरा है तो सब घरों में ठंडाई बनती है तो हम इस होली पर बजार से ठंडाई के ओ लेकर आए जब हम इसको अपने घर पर ही बना सकते हैं और यह बहुत ही अच्छी ठंडाई बनकर त्यार होती है और आप इसको स्टोर करकर भी रख सकते हैं और पूरी गर्मी में इसका एंजॉय कर सकते हैं और इससे आप मैं इसी ठंडाई से आपको दो तरीके की ठंडाई बनाने बताऊंगी अब हम ठंडाई बिनाने के लिए समान देख लेते हैं, यह 200 ग्राम मैंने चीनी लिए, यह मैंने दो चमच यहाँ पर खसकस लिए, इसको हम पोस्त का दाना भी बोलते हैं, यह बहुत ही हेल्दी होता है, और मैंने यह 20-25 काजु लिए, मैंने यह टुकडा लिए है, अगर आ चोटी लाइची, और एक से देड़ चमच मैंने यहाँ पर पिस्ता लिया है, देड़ चमच सौफ, यह मैंने चोटी वली सौफ का यूज किया है, और मैंने यह थोड़ी सी गुलाब की पतियां लिए, मैं फ्रेंट्स क्या करती हूँ, गुलाब को मार्किट से लेकर आ जा जार लेंगे, आपको इध्यानक ना कि जो आप मिक्सी का जार लेंगे, वो बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए, इसमें कोई भी मौश्यर नहीं होना चाहिए, अब मैं इसमें चीनी डाल दूँगी, काली मिर्च, छोटी लाइची, खस-खस, सौंफ, इन सब चीजों क डाल कर हम एक बार इनको अच्छे सा पीस लेंगे, अब देखें मैंने इन सब चीजों को अच्छे से पीस लिया है, हम अपने ड्राइफ रूट्स भी इसमें डाल कर अब पीस लेते हैं, ये फ्रेंट्स मैंने इसले किया ताकि चीनी अच्छे से पहले पिज जाए, उसके हम सब समान डालें इसमें, मैंने गुलाब डाल दी, अब मैं ये चिरोंजी, बादाम, ये केसर, और मैं थोड़ा सा फूड कलर का भी यूज करूंगी, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसको बिना फूड कलर के भी बना सकते हैं, बहुत थोड़ा सा जैसे मार्किट इसमें डाल रही हूँ, जिससे हमारी ठंडाई में बहुत ही अच्छा कलर आ जाए, और इसको हम एक बार फिर से पीस लेंगे, अब देखे मैंने इन सब चीजों को अच्छे से पीस लिया है, और ये बहुत ही अच्छी ठंडाई बनकर त्यार हुए, और इसकी अब देखे मैं इसको चान रही हूँ, तो आप इसको इस तरीके से चान सकते हैं, ताकि ये सारी ठंडाई में अगर कुछ मूटा होगा तो वो निकल जाएगा, अब देखे मैंने सारी ठंडाई को चान दिया और इसमें काफी सारा मूटा बच गया है, तो इसको भी हम नही इसको आप इसको दुबारा से ग्राइं कर लीजें, या फिर इसको आप उठा कर रख देजें, क्योंकि इतना सा जो मिक्सर में पीछना बहुत मुश्किल है, तो इसको हम अगली बार के लिए उठा कर रख देंगे, या फिर आप इसको किसे भी चीज के ओपर प्रिज ग्राइब कर रख सकते हैं, जैसे आप कुछ बी डीच बना रहे हैं तो, अब यह देखे हमारी बहुत है अच्छी थंडाई बनकर त्यार हो गई है, अब इस थंडाई के प्री मिक्स से मैं आपको थंडाई बनाकर दिखाती हूँ, जो इतनी टेश्टी लगेगी, आपको पिकर मज़ा जाएगा अब देखे मैंने यहाँ पर एक काज का साव सुत्रा जार लिये और यह बुकुल अच्छे से सूखा हुआ है इसमें हम इसको डाल देंगे और इसको हम स्टोर करका रख सकते हैं अगर आप इसको फ्रीज के बाहर रखेंगे अगर आप इसको फ्रीज में रखते हैं तो पूरी गर्मिया जो है आप इसका मज़ा ले सकते हैं बिल्कुल भी खराब नहीं होगा बस आपको एक चीज का धिहान रखना है कि आपको इसमें गीली चमच का यूज बिल्कुल भी निकरना है अब यह देखें मैं इस ठंडाई के प्री मिक्स आपको ठंडाई बना कर दिखाती हूँ यह मैंने दो चमच इसका ठंडाई का पाउडर लिया है इसमें हमें चीनी वेगरा कुछ भी डालने के बिल्कुल भी ज़ुरत नहीं है अब इसको ठंडाई बूद लिया है इसमें हम यह दूद को डाल देंगे और इसको हम मिक्स कर देंगे अच्छे से आपको इसको मिक्स करना और हमारी बहुत ही टेस्टे ठंडाई बनकर त्यार हो गई है यह देखें बस आप इसको एक मिनट के बाद आप सर्व कीजिए ताकि जो हम इसमें सारे ड्राइफ्रूट्स बगरा डालें वह अच्छे से इसमें मिक्स हो जें और इसका फ्लेवर बहुत अच्छे से आजए अब इसको हम थोड़े से पिस्टे के साथ गार्निश कर देंगे मैं इसी के साथ कर रही हूँ जो मेरे ड्राइफ्रूट्स बच गए थे पीसने के बाद मैं उसी से इसको गार्निश कर रही हूँ इसके साथ गार्निश कर दिया है थोड़े से पिस्टे डाल सकते हैं आप इ यह भांगग आपको बहुत ऐवलेबल हो जाती है को हम थोड़ा सा डाल देंगे आप बहुत ज्यादा मध डालीएगा तोड़ी सा मैं भोट थोड़ी सा डाल रही हूं ओर मैं दो ये जो दो चममच है ठंडाई प्रि मिक्स के जो हमने बनाई है वो डाल देंगे और इसमें हम बहुत थोड़ा सा दूड़ डाल देंगे क्योंकि मेरा मिक्सर का जार बहुत बड़ा है और मैंने जो भांग ले वो बहुत थोड़ी सी है तो इसलिए मैं थोड़ा सा इसमें दूड डाल कर इसको पीस रही हूं अब देखे मैंने इन सब चीजों को अच्छे से पीस लिया है और इसमें अब हम ये दूड डाल देंगे और इसको एक बार और पीस लेंगे अपि देखे मैंने इन सब चीजों को अच्छे से एक बार और ब्लेंड कर लिया है और यह हमारी भागवाले थंडाई बनकर त्यार हो गई यह बहुत ही टेस्टी थंडाई बनकर त्यार हो गई है पर आप एक बात का ध्यान रखेगा, इसको बच्चों को मत दीजेगा, कभी बच्चे इसको पी ले, तो उनकी हाल के लिए अच्छा नहीं है, और इसको मैं थोड़े से सूखे, गुलाब के साथ गार्णिशर दूँगी, और ये लीजिए हमारे दोनों तरीके की ठंडाई, और ये हमारा प्रीमिक्स बनकर त्यार हो गया है, तो इस होली पे आप भी अपने गैस्ट को इस तरीके से ठंडाई बना कर पिलाईए, और इस प्रीमिक्स को आप स्टोर करकर रखिए, अगर आपको मेरे ठंडाई का प्रीमिक्स बनाने का तरीका और फिर उससे ठंडाई बनाने का आइडिया अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक और शेर कर दीजिएगा और बैल आइकन को आल पर प्रेस कर दीजिएगा जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आजए और एक बार इस हो अवारे तंडाई को भी जरूर ट्राइ करकर देखिएगा